Hello Everyone, अज मैं थोडेनल शेयर करूंगी नवाबी सेवाईयां नवाबी सेवाईयां बुनाब लेएं, मैं बिल्कुल पतलिया बढ़ियां सेमियां लेएं ताइसो ग्राम सेमिया लेएं ने उन्हाप अन्हों बिल्कुल क्रश कर लें बिल्कुल तोड़ लेनिया ने बहुत छोटे छोटिया कर लेने क्रश करें कि सेमी अपनिया क्रश हो चुकी है एक पैन वी चपन दो वड़े चमच देसी के ओधे पामागे इसे वीच कोई ओयल नहीं पौन आपा देसी के ओधे पुन ने आने सेमीया क्यों मेल्ट हो चुक है और अपने सेमीया पुन आगे सेमीया अपन लोग फ्लेम तेहीं पुन ने आने बहुत पतली आने नहीं तर सड़ जानगे सेमीया कलर चेंज हो चुक है दो मिनट पुन देन हो गए और अपा इसे चार चमच शुगर दे आड़ करांगे मैं ब्रांग शुगर यूज कर रहे हैं तुसी चाहो था पाउडर शुगर यूज कर सकते हो रेगलर शुगर भी यूज कर सकते हो तेन स्पून में पारें मिल्क पाउडर दें इसनों अच्छी तरह मिक्स करके लो फ्लेम ते पसेमिया नों पुनना दें लो फ्लेम ते सेमिया आप अदो तक पुनना गे जदो तक पाउडर शुगर ते मिल्क पाउडर इस विच अच्छी तरह मिक्स नहीं हो जान्दा इसनों पुननाली चार तो पांच मिन्ट लगते सेमिया आप चंगी तरह मिक्स नहीं करने वाले आप सेमिया अपनी आप नियंगे जाती सेमिया था त्री फोर्थ पार्ट आप एक प्लेट विच नैंड बाउल Sic कठले न वन फोर्थ अपा पैन विची रखलाँ ये आप एन अदा बेस बुननाल वाले है है में तो नो दूस्नों अप्योर्थ लिग त्री फोर्थ पार्थ आपा बार कडले वान फोर्थ पार सेमयां दा जो अपा रख्या इस विच आपा एक पिंच ओरेंज फूड कलर एड़ करांगे फ्लेम अपनी बांद है और अपा सेमयों पूनियों है ने इसनो अच्छी तरह मिक्स करलांगे अपना उपर सेमयां दा थोड़ा कलर दें लें अपना और इच फूड कलर एड़ कर लिया तोसी नहीं चोड़े तो ना भीपा वान फोर्थ पार्ट सेमयां दा कलर में तांट चेंज कीता है क्योंकि ना दीन आपा टॉप लिएर बुना वान इक बेकिंग डिश विच उम्मे अपा थ्री फूर्थ पार्ट पेलना कड़िया से तोसी किसे वी बाउल वेच किसे वी टिन वेच किसे वी चीज़ चिनानू सेट कर सेविए अच्छी तरह पैना दीख थिक लेर बुना गणिगा गरम-गरम सेमय यही अपा इसविच सेट करांगे कि कॉली या ग्लास नाल अपा इनानू प्रेस करना तांके बिल्कुल टाइट जम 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 इसनो अच्छी तरह प्रेस करला ना तोकि बाद विच अपा इनानू कट्की खान वाले हैं तो बाद जो सेविए बिखन गिया नूँ आ देखो टाइटली प्रेस करना बिल्कुल एक थिक लेर इसदी बन गी है और अपने एक पैन लवांगे उस विच अपा एक लिटर दूद पामागी दूद नूँ अपा अच्छी तरह बाड़ा देआंगे दूद नूँ बाड़ा आ चुक्या है और अपनी फ्लेम लो करणा है एक बावल विच मैं थंडा दूद लिया इसविच दो स्पून में कस्टड पाउडर पॉन लगी है दो स्पून कॉर्ण फ्लोर देए यहान उपा अच्छी तरह मिक्स करांगे और अपने दूद विच कस्टड पाउडर दा मिक्सचर पामागे और थोड़ा थोड़ा पॉंदे जामागे तांके लॉंदे जामागे तांके लॉंप्स ना बढ़न जाब इसनों हिलान दे हुए आप दो तो तिन मिन तक पकावांगे तुद अपना गाड़ा हो चुके कस्टड पाउडर ते कॉर्ण फ्लोर देना अपनी कस्टड पाउडर ते कॉर्ण फ्लोर दा कच्छा पंड खतम हो गया उनसी स्पून देखो इसते पिछे उनसनों कोड कर रह प्रेदर इसस्टेईते मैं इस विच दोसो ग्राम मिल्क मेड ऐड़ करांगी इसते नाला पननु एक्स्ट्रा शूगर नीपोणी परणी परणी फ्रेंड्स ये तुसी इस विच मिल्क मेड नहीं आड़ करना चौन दे तब तुसी इस विच अध्डा कप शूगर दा इसते नालगी तो उन्हों सेम कंसिंस्टेंसी मिलेगी अपना दूत गड़ा हो चुके हैं तुसी इसनों इस तो भी ज्यादा रिच बनाना चाने हो तो फ्रेश क्रीम एड़ कर सकते हैं इस विच अपनी फ्लेम हुन बंद करांगे गरम-गरम ही कस्टड अपने बेस दो पर पामांगे थंड़ा बिलकुर नहीं करना है क्योंकि थंड़ा होके हूर गड़ा हो जाना पर गरम-गरम ही इस तो पर सेट करना हुन एक इंच दी थिक लेर अपना लेनी है अपना इस ती टॉप लेर ते सेमियं पामांगे कि इस ती टॉप लेर अपना अच्छी तरह सारे कुनियों तो सेट कर लेनी है उसे देख सकते हूं टॉप लेर सेमियां दी फिर कस्टड फिर बेस अपना सेमियां दा अपना इसमों नर्स ना गार्निश करांगे अपना इसनों सेट होन ले रखांगे तुस्य चाहों ता रोम टेंपरिचर दे रखे भी सेट कर सकते हों दो तिन कंटे ले पर रखके सेट करांगे क्योंकि गर्म गर्म है स्वाव नहीं लिखनी पर मैं इसनों तिन कंटे ले फ्रिज विच रखन लखें इससे वहियानों फ्रिज विच रखें तो तिन गांटे हो चुके नहीं बिल्कुल सेट हो चुकिया तोसी देख सकतें बिल्कुल सॉफ्ट नहीं है बिल्कुल बहुत अच्छी तरीक है नहीं सेट हो चुकी तुसी देख एक साक देओं आपने उपर क्रंची सेमिया नीचे क्रंची सेमिया सेंटरच अपना क्रीमी कस्टड तुसी में नू कमेंट करके देशे हो कि मेरी रस्पी तो नू के में दिल लगी अच्छी लगी तहां फैमिली फ्रेंड्स विच शेयर करें मेरे चैनल नू सब सुस्क्राइब करूँ वीडियो देख ली तोटा बहुत बहुत तन्वाद